हेलो फ्रेंड्स, मैं एकता आपका अपने चैनल पे स्वागत करती हूँ। आज मैं बहुत ही टेस्टी, बहुत ही चटपटी हरी धनिया की चटनी लेके आई हूँ। देखने में तो ये बहुत ही सिंपल होता है, लेकिन ये इसको आपको बहुत ही चटपटा बनाने के लिए कुछ ध्यान रखना पड़ता है। तो चलिए बनाते हैं टेस्टी चटपटा हरे धनिया की चटनी। तो यहाँ पर देखिए मैंने 200 ग्राम हरा धनिया लिया है और हरे धनिया को हमको बहुत ही अच्छे से साफ़ करना है। तो ये देखिए बहुत ही चटपटी चटनी बनती है। आप इस हरे धनिए के साथ पुदीने के पत्ता भी ऐड कर सकते हैं, कड़ी लीव्स भी ऐड कर सकते हैं। तो ये बहुत ही कड़ी लीव्स भी बहुत फ़ायदेमंद होती है। तो यहाँ पर मैं सिंपल हरे धनिए की चटनी बना रही हूँ, तो इसलिए हम इस हरे धनिए को रफली कट कर लिए हैं और पाँच से छः पानी हम बहुत ही अच्छे से साफ़ करेंगे। तो ये देखिए आपको दिखा रहे हैं कि धनिए को हम पाँच से छः पानी साफ़ करेंगे। तो दो पानी मैंने साफ़ कर लिया है और अब हम देखिए इसको हम इस तरह से दूसरे बर्तन में डालेंगे। बहुत ही टेस्टी चट, चटनी बनती है, लेकिन आपको कुछ चीज़ों का ध्यान रखना चाहिए। देखने में ये सिंपल लगता है, देखिए आपको दिख रहा होगा कि इसमें हल्की सी मिट्टी है, लेकिन अभी हम थोड़ी देर बाद दिखाएँगे ये नीचे और बैठ जाएगी कि कितना इसमें मिट्टी होता है। तो इसलिए जब भी आप हरी धनिए की चटनी बनाएं या कोई भी हरी पत्ती की सब्ज़ी लें तो उसको बहुत ही अच्छे से साफ़ करें। तो ये देखिए इसमें बहुत सारी मिट्टी आपको एकदम पास से दिखा रहे हैं, इसमें बहुत सारी मिट्टी है। फिर हम इसको एक से दो पानी और धो लेंगे और अब हम इसको मिक्सर में इस तरह से रख लेंगे। तो ये देखिए इस तरह से हम मिक्सर में डाल के, छोटा वाला मैंने जार यूज किया है, तो इसको एक से दो बार हम चला लेंगे। तो ये देखिए इस तरह से हम सारे धनिए के पत्ती को मिक्सर के जार में डाल के बस हम चला लेंगे। इसमें हम पानी बिल्कुल नहीं ऐड करेंगे। तो बस इसको एक से दो बार आप चला लीजिए इस तरह से सारे हरे धनिए के पत्ती को लेके। और अब हम इधर देखिए आगे हमने टमाटर लिया है तीन से चार, और ये देखिए मैंने अदरक लिया है, हरी मिर्च लिया है, हरा लहसुन लिया है, नॉर्मल रेस लहसुन लिया है पाँच से दस कलियाँ। और ये देखिए ये ये आम है, आमचूर है, इसको हम सुखा के रखते हैं और इसमें हम पानी डाल के इसको थोड़ा भिगो दिए हैं ताकि ये सॉफ्ट हो जाए। तो ये बहुत ही चटपटी चटनी बनती है और बहुत ही टेस्टी लगती है, तो आप एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा। तो बस देखिए मैंने इस तरह से धनिया को एक बार से ऐसे क्रश कर लिया है और अब हम देखिए इसमें टमाटर डालेंगे। इसमें पानी बिल्कुल भी ऐड नहीं करना है। और ये देखिए ये देसी टमाटर है। अब हम इसमें हरा लहसुन ऐड करेंगे।
तो ये देखिए मैंने हरा लहसुन ऐड कर दिया है, हरी मिर्चा और अदरक मैंने डाल दिया है और ये लहसुन की कलियाँ दस से बारह डाल दी हैं। और ये देखिए ये जो आमचूर है इसको मैंने भिगो के रखा है, इसको डाल देंगे और बहुत ही टेस्टी, बहुत ही चटपटी चटनी पीस के रेडी हो चुका है। लेकिन अभी इसमें और भी कुछ डालना है, इसमें हम स्वाद के अनुसार नमक डालेंगे। और अब हम देखिए इसमें हम थोड़ा सा भुना हुआ जीरा डाल रहे हैं। तो ये देखिए मैंने भुना हुआ जीरा डाल दिया। अब नींबू का रस भी डालेंगे। तो नींबू का रस डालने से ये चटनी का हरा कलर बहुत ही अच्छा आता है। तो बस देखिए और मैंने नींबू का रस डाल दिया और एक बार हम इसको मिक्सर से चला लेंगे। टेस्टी चटपटी हरे धनिया की चटनी तैयार है। बहुत ही टेस्टी और बहुत ही लाजवाब होती है। तो आप एक बार इस तरह से हरे धनिए की चटनी ट्राई करिए, बहुत ही टेस्टी और बहुत ही लाजवाब होता है और इसको बनाना बहुत ही आसान होता है। तो I hope कि आपको ये चटनी की रेसिपी ज़रूर पसंद आई होगी। फ्रेंड्स, अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Thank you friend.